अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my channel Bs Notes. Students, channel को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली न्यू वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। आज स्टूडेंट्स हमने इंग्लिश कंपोजिशन एंड कंप्रीहेंशन में नोट्स टेकिंग टेक्निक डिस्कस करना है। सबसे पहले हम देखते हैं कि नोट्स टेकिंग टेक्निक है क्या, नोट्स टेकिंग क्या है। तो स्टूडेंट नोट टेकिंग टेक्निक में सबसे पहले हम नोट टेकिंग की डेफिनेशन देखते हैं। Note taking is a process of summarizing information from spoken material. Note taking एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम स्पीकर जो भी बोल रहा है ना, जो वर्ड्स बोल रहा है या जो भी लेक्चर प्रोवाइड कर रहा है हमें या कुछ भी है, हम उससे जो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर लेते हैं या जो मेन पॉइंट्स लेक्चर्स के हम कलेक्ट कर लेते हैं तो वो हमारे पास नोट टेकिंग ही होता है। नोट टेकिंग मेन पॉइंट्स बना लेना किसी भी लेक्चर के, उनके नोट्स बना लेना। नेक्स्ट हमारे पास है taking notes during lecture is a way to become actively involve in the class. जब हम स्टूडेंट्स नोट्स बनाते हैं ना ड्यूरिंग लेक्चर, जब लेक्चर कोई प्रोवाइड कर रहे हैं और हम साथ साथ नोट्स बना रहे हैं, तो इस जो ये प्रोसेस है ना, इससे हम मेंटली तौर पर लेक्चर में इन्वॉल्व होते हैं। हमारा फुल फोकस जो होता है वो लेक्चर पे होता है, बिकॉज़ हम नोट्स बना रहे होते हैं और हमें होता है कि इसमें कोई मिस्टेक ना हो। We forget rapidly by but strategies for taking notes, editing your notes and reviewing your notes may help you a lot in retaining your information for the examination. हम जो है कोई भी लेक्चर है या कुछ भी है, हम जल्दी भूल जाते हैं, कोई लेक्चर हो या कोई भी टॉपिक हो, हम वो जल्दी भूल जाते हैं। लेकिन जब हम नोट टेकिंग करते हैं, जब हम नोट्स बनाते हैं ना साथ साथ, लेक्चर अगर एक प्रोवाइड हो रहा है तो उसके साथ अगर हम नोट्स बनाएंगे ना तो हमें वो कभी भी नहीं भूलेगा। जब हम नोट्स बनाएंगे, फिर जब हम उन नोट्स में जो एरर्स होंगे, जो मिस्टेक्स होंगी, हम उन्हें बाद में जब एडिटिंग करेंगे, रिव्यूइंग करेंगे, तो स्टूडेंट्स उस दौरान हमें हाफ से ज़्यादा जो टॉपिक है वो प्रिपेयर हो जाते हैं और ये हमारे लिए हेल्पफुल है। तो ये वाला मेथड जो है ये हमारे लिए एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू अगर हम एग्ज़ाम्स को देखें तो तब भी ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। हम जो नोट्स हैं वो जब एग्ज़ाम्स में भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है स्टूडेंट हमारे पास How can you improve your listening skills? तो स्टूडेंट्स, आप जो नोट टेकिंग टेक्निक है ना, ये आप डेली बेसिस पे यूज़ करते हैं। जब आप लेक्चर ले रहे होते हैं ना क्लास में, तो आप इस टेक्निक को यूज़ कर रहे होते हैं। आप जो लेक्चर प्रोफेसर्स दे रहे होते हैं, आप उन्हें राइट करते हैं ना अपने पास, तो वो भी एक नोट टेकिंग ही हम उन्हें कह सकते हैं। तो उसके ये एक्सरसाइज हम डेली बेसिस पे कर रहे होते हैं नोट टेकिंग वाली। तो इसमें सबसे पहले जो पॉइंट होता है वो ये होता है कि हमने सुनना अच्छे से है, हमारी जो लिसनिंग स्किल्स हैं वो अच्छी होनी चाहिए। हमने एक एक जो है वर्ड उस पर हमने फोकस करना है। इसलिए नेक्स्ट हम ये डिस्कस करेंगे कि how can you improve your listening skills. हम अपनी लिसनिंग स्किल्स को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, कैसे बेहतर बना सकते हैं हम। तो स्टूडेंट्स, अगर आप चाहते हैं कि आप आपकी लिसनिंग स्किल्स अच्छी हों, आप अच्छे से नोट्स जो हैं वो बनाएं ड्यूरिंग लेक्चर, तो उससे पहले स्टूडेंट, लेक्चर से पहले आपने जो चैप्टर है वो या जो भी आपको पता है कि आपने आज इस चीज़ से रिलेटेड पढ़ना है, ये टॉपिक पढ़ना है, ये पढ़ना है, तो आपने स्टूडेंट उसे पहले से ही रीड कर लेना है एक मरतबा, ताकि आपको एक मरतबा रीड किया होगा ना तो एक बैकग्राउंड बिल्ड हो जाएगा। जैसा कि ये पॉइंट भी है, read the chapter before the lecture to build background. आपने लेक्चर से पहले उस टॉपिक को एक मरतबा जस्ट रीड कर लेना है। नेक्स्ट पॉइंट है स्टूडेंट हमारे पास, review your last set of notes so you can connect the information from the last lecture to the current one. Student, इसका क्या मतलब है कि आपने अगर आज आप लेक्चर ले रहे हैं ना कोई भी, तो आपने जो कल वाला लेक्चर है ना उसके नोट्स आपने आज वाले लेक्चर लेने से पहले एक मरतबा लाजमी वो भी रिवाइज़ कर लेने, इससे भी आपको बहुत फ़ायदा होगा। आप जो लास्ट लेक्चर की इंफॉर्मेशन होगी उसका और जो करंट लेक्चर होगा, जो लेक्चर आप ले रहे हैं उनकी इंफॉर्मेशन को कनेक्ट कर लेंगे, उस इंफॉर्मेशन को कनेक्ट कर लेंगे। अगर आज वाला टॉपिक जो है ये हाफ प्रीवियस डे में डिस्कस हुआ है और हाफ ये आज अगर डिस्कस हो रहा है, तो आपको पता हो कि लास्ट लेक्चर में हमने क्या डिस्कस किया था इस टॉपिक से रिलेटेड, तो ये भी आपके लिए हेल्पफुल होगा। नेक्स्ट स्टूडेंट हमारे पास, decide that you want to listen. Students, पहले आपने अपने आप को मेंटली तौर पर प्रिपेयर करना है, फिज़िकली तौर पर ख़ुद को प्रिपेयर करना है कि आप लेक्चर लेने के लिए तैयार हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास, focus your attention by physically and making eye contact with the speaker. तो स्टूडेंट्स, आपने अपने आप को फिज़िकली तौर पर क्लास में फिज़िकली अटेंशन जो आपने वो देनी है, अपना आई कॉन्टैक्ट जो है वो स्पीकर के साथ बनाना है। जितना ज़्यादा आप आई कॉन्टैक्ट मतलब कि आपका होगा ना स्पीकर के साथ, आप उतने अच्छे तरीके से वर्ड्स पर फोकस कर पाएंगे, उसके मुंह से निकलने वाले हर लफ्ज़ पर आपका फोकस होगा। तो स्टूडेंट्स, आपने मेंटली और फिज़िकली तौर पर क्लास में प्रेजेंट होना है।
Focus your attention mentally by eliminating and avoiding distractions. तो स्टूडेंट्स आपने मेंटली तौर पर भी क्लास में मौजूद होना, ये नहीं कि आप लेक्चर हो रहा है तो आप कहीं और, अगर आपका ध्यान कहीं और है या आपके दिमाग में कुछ और चल रहा है तो आप नोट्स कैसे बनाएंगे, तो ये भी एक मेन पॉइंट है। नेक्स्ट स्टूडेंट्स हमारे पास है why notes important for students. Notes students के लिए इम्पोर्टेंट क्यों है? तो ज़ाहिर सी बात है, हमें हमारे दिमाग में फ़ौरन सबसे पहले यही बात आती है कि नोट्स हमारे लिए इसलिए इम्पोर्टेंट है कि जब भी हमने वो टॉपिक प्रिपेयर करना है, टेस्ट है या पेपर है, ये कुछ भी है, हमने जब भी असेसमेंट है, हमने जब भी उस टॉपिक को प्रिपेयर करना है, हम फ़ौरन उसके नोट्स की तरफ जाएंगे। उसके नोट्स से हमें जल्दी जो मेन पॉइंट्स होंगे उनका पता चल जाएगा। तो हमारे पास है taking notes is an important part of the life of every student. These are the reasons why note taking is important. Notes help you to maintain a permanent record what you have read or listened to. तो स्टूडेंट्स जो नोट टेकिंग है ना, ये हर स्टूडेंट की लाइफ का एक इम्पोर्टेंट पार्ट होता है। अगर कोई भी स्टूडेंट नोट्स नहीं ना बनाएगा अपने टॉपिक्स के, तो वो जब एग्ज़ाम्स आएंगे तो उसे बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टीज होंगी, मुश्किलात का सामना उसे करना पड़ेगा। उसे अगर आपके पास नोट्स होंगे तो आप बहुत ईजीली जल्दी से टॉपिक को प्रिपेयर कर लेंगे। अगर आपके पास नोट्स नहीं होंगे तो आपके लिए मुश्किल होगा। कुछ रीज़न्स हैं, जैसा कि अगर आप नोट्स बना लेते हैं स्टूडेंट्स, तो ये आपके पास एक परमानेंट रिकॉर्ड होगा कि आपने क्या पढ़ा, क्या सुना, अपने जो लेक्चरार है या जो प्रोफेसर है उसने क्या बोला, तो वो भी एक आपके पास परमानेंट रिकॉर्ड होता है नोट्स की फॉर्म में कि आपने पूरे साल में क्या पढ़ा। This is useful when you revising in the future for exams. और ये आपके लिए तब भी हेल्पफुल होगा, यूज़फुल होंगे जब आपने इन्हें फ्यूचर में जब आपके एग्ज़ाम्स आएंगे, असेसमेंट आएंगी, तब आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं। अगर कम टाइम भी है तो आप नोट्स की मदद से बहुत जल्दी और एक अच्छी तैयारी कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स नोट्स एक जो है स्टूडेंट की लाइफ का एक बहुत इम्पोर्टेंट पार्ट है। नेक्स्ट है हमारे पास मेथड्स। अब हमने नोट टेकिंग के जो मेथड्स हैं ना स्टूडेंट्स के लिए, हमने वो डिस्कस करने हैं। There are different methods of note taking used by the students. These methods are of great importance. Her student जो है वो डिफरेंट मेथड यूज़ करता है नोट टेकिंग के लिए। हर स्टूडेंट का अपना मेथड होता है, कोई किसी तरीके से, कोई किसी तरीके से नोट्स बनाता है। तो यहाँ पे हम कुछ मेथड्स देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास है आउटलाइनिंग मेथड। फर्स्ट मेथड है हमारे पास आउटलाइनिंग मेथड। आउटलाइनिंग मेथड से हमें ये तो पता चल रहा है कि आउटलाइन, जैसा कि हमारे पास भी एक आउटलाइन आती है ना जिसके थ्रू हम लोग अपना प्रिपेयर करते हैं, खुद को प्रिपेयर करते हैं एग्ज़ाम्स के लिए। तो आउटलाइनिंग मेथड में भी हमने पहले आउटलाइन बनानी होती है, एक पॉइंट्स बनाने होते हैं।
The outlining note taking method uses headings and build points to prepare topic. Students, outlining method में हमने हेडिंग्स बनानी है, मेन पॉइंट्स जो हैं वो बनानी है टॉपिक को प्रिपेयर करने के लिए। अगर आप किसी भी टॉपिक के पॉइंट्स बना लेंगे तो आप उस टॉपिक को बहुत जल्द प्रिपेयर कर लेंगे, आपको बहुत कम टाइम लगेगा उसे प्रिपेयर करने में, बिकॉज आपको उसके मेन पॉइंट्स का पता होगा। An outline show the importance of ideas and the relationship between ideas. जो आउटलाइन है वो आइडियाज़, जो डिफरेंट आइडियाज़ है हमारे पास, उनके दरमियान रिलेशनशिप जो है वो बनाती है। By using outlining method we can make neat and clean notes. Outlining method को यूज़ करके हम नीट नोट्स जो हैं वो ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, नीट एंड क्लीन नोट्स हम बना सकते हैं। Each part starts with the heading of main point. फिर जब हम आउटलाइनिंग मेथड में हमने सबसे पहले अपने वो पॉइंट्स बना लेने हैं, जिसे हम आउटलाइन भी कह सकते हैं, वो हमने बना लेनी है जिसमें मेन पॉइंट्स हमने लिखते हैं कि हमारे पास ये पॉइंट है। फिर हमने बाद में उनको डिटेल्स, डिटेल उसकी खुद ही हमने प्रिपेयर करके तो वो भी लिखनी है। हर जो पार्ट होगा वो हेडिंग के साथ, मेन पॉइंट की हेडिंग के साथ स्टार्ट होगा। सेकंड पे स्टूडेंट्स हमारे पास आता है mappingnotetakingmethod। Student mapping, mapping से ही हमें पता चल रहा है कि हमने इस तरीके से नोट्स बनाने हैं कि जिसमें हमने कोई मैप बना लें, या मतलब कि जैसे हम बाज़ औक़ात हम इस तरह करते हैं ना कि हम अगर डिफरेंट टाइप्स है किसी भी चीज़ की तो हम एक मैप बना लेते हैं कि ये अगर ये है तो इसकी डिफरेंट टाइप्स ये हैं, तो हम उसका एक मैप सा बना लेते हैं, तो वो भी एक नोट टेकिंग में ही आता है, वो भी नोट टेकिंग मेथड है। तो student no, mappingnotetakingmethod जो है ये क्या है? Mapping can be use to take lecture. ये भी हम लेक्चर्स के लिए जब नोट, नोट्स बनाने हो तो हम यूज़ करते हैं। Students use this method to take notes during lecture. They allow to construct a representation of the difficult concept. Mappingnotetakingmethod से हम जो डिफ़िकल्ट कॉन्सेप्ट्स होते हैं, जो ट्रिकी होते हैं कॉन्सेप्ट या कॉम्प्लेक्स कॉन्सेप्ट होते हैं स्टूडेंट्स, हम उनकी रिप्रेजेंटेशन इजीली कर लेंगे। Finally concept map also can be use as a design tool. तो कॉन्सेप्ट मैप जो मैप है उसको हम डिज़ाइन टूल के तौर पर भी यूज़ कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स हमने, अ, एक हेरेचियल जिसे कह रहे हैं ट्री, वो बना लेना है, उसके थ्रू हम लोग अपना टॉपिक जो है वो उसके नोट्स बना लेंगे, बाद में इजीली उसे प्रिपेयर कर लेंगे। तो mappingnotetakingmethod में जस्ट आपने मैप बना लेना है, आपने मतलब बहुत सारी डिटेल्स नहीं लिखनी, मेन पॉइंट्स या ये सब कुछ जो होगी हेडिंग्स, इनको एक मैप के थ्रू आपने रिप्रेजेंट करना है। स्टूडेंट नेक्स्ट हमारे पास है Cornell method for note taking. ये सबसे इंपॉर्टेंट मेथड है स्टूडेंट।
This famous this famous Cornell method has been designed for lectures note taking. ये भी डिज़ाइन किया गया है नोट टेकिंग के लिए। In this method the summary details points are all written in one place. इस मेथड में जो सब आपका सब कुछ जो होता है ना, अगर कोई मेन पॉइंट्स हैं, हेडिंग्स हैं, सब हेडिंग्स हैं, समरी है, जो पॉइंट्स से रिलेटेड डिटेल्स है, वो सब हम एक ही जगह पे स्टूडेंट्स लिखेंगे। वो सब हम एक ही जगह पे लिखेंगे। तमाम चीज़ें जो डिटेल्स हैं, हेडिंग, मेन पॉइंट, सब एक ही जगह पे हम लिखेंगे। तो स्टूडेंट्स हमने यहाँ पे इसके तीन मेथड्स जो हैं वो डिस्कस किए हैं नोट टेकिंग के। नेक्स्ट स्टूडेंट्स हमारे पास आ जाता है tips for taking better notes. अगर हमने अच्छे नोट्स बनाने हैं, इफ़ेक्टिव नोट्स बनाने हैं स्टूडेंट्स, तो हमें उसके लिए कुछ टिप्स देखने हैं। क्या टिप्स हैं हमारे पास? There are many strategies that you can use to take better notes in class. Some tips that may help you are included here. अच्छे नोट्स बनाने के लिए आपको कुछ टिप्स यहाँ पे बताए जाएंगे। Use a full size single notebook. Students आपने full size single notebook use करनी है। If you use a small notebook you may unconsciously write less. You can use a loose leaf notebook with separate sections for each course. Students आपने एक बड़े साइज़ की नोटबुक्स यूज़ करनी है, आपने कोई छोटी कॉपी नहीं यूज़ करनी, because अगर आपके पास कोई छोटी होगी कॉपी तो आप ज़ाहिर सी बात है उसके ऊपर लिखेंगे भी कम। ज़ाहिर सी बात है हम उसके ऊपर कम लिखेंगे, जितनी बड़ी साइज़ की कॉपी होगी हम उतना ज़्यादा लिख पाएंगे। You can use a loose leaf notebook with separate sections. तो स्टूडेंट आपने एक लूज लीफ नोटबुक यूज़ करनी है जिसमें सेक्शंस सेपरेट हों, सेपरेट सेक्शंस वाली आपने नोटबुक लेनी है जिसमें हर कोर्स के लिए सेपरेट सेक्शन बनाओ। तो आपने एक फुल साइज़ सिंगल नोटबुक लेनी है। फर्स्ट टिप तो आपके पास ये था। सेकंड हम देखते हैं यूज़ कॉमन एब्रीवेशंस। स्टूडेंट्स आपने कॉमन जो एब्रीवेशंस है ना वो आपने यूज़ करने हैं। You will able to get more information by using abbreviation. You can use logical symbols for shortly denoting the information. तो स्टूडेंट्स आपने कॉमन एब्रीवेशंस यूज़ करने हैं, इनको यूज़ करके आप बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन थोड़े से टाइम में कलेक्ट कर लेंगे, क्योंकि आपने देखा ही होगा कि जब कोई लेक्चर प्रोवाइड कर रहा होता है और आप लिख रहे होते हैं तो बोलने वाले की स्पीड जो होती है वो ज़्यादा होती है लिखने वाले से। तो अगर आप एब्रीवेशंस यूज़ करेंगे ना, अगर वो इंक्रीज़ कह रहा है, कहीं पे इंक्रीज़ की बात हुई है तो आप एक एरो लगाएंगे जिसका जो ऊपर की तरफ होगा, अगर डिक्रीज़ है तो आप नीचे की तरफ एरो लगा के यूँ सिंबल बना देंगे। तो स्टूडेंट्स इन सिंबल्स को यूज़ करके, इन एब्रीवेशंस को, इस तरह एब्रीवेशंस को यूज़ करके स्टूडेंट्स आप कम टाइम में ज़्यादा अच्छे नोट्स भी बना लेंगे और आप ज़्यादा इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर लेंगे। अगर आप सारा लिखने लग जाएंगे ना, अगर इंक्रीज़ का एरो लगाने के बजाय आप इंक्रीज़ लिखेंगे तो उतनी देर में आपका कुछ और इन्फॉर्मेशन जो है वो मिस भी हो सकती है। तो इस तरह आपको पास ज़्यादा इन्फॉर्मेशन भी आ जाएगी और आपका टाइम भी कम लगेगा।
स्टूडेंट्स नेक्स्ट आपके पास है skip few lines if you miss information. For example कि आप, आपकी स्पीड ऑफ राइटिंग जो है वो बहुत ज़्यादा स्लो है, ठीक है, तो आपने स्टूडेंट्स हर टॉपिक के बाद आपने कुछ, हर जो हेडिंग होनी है उसमें जब डिटेल्स लिखनी है तो आपने कुछ लाइंस छोड़ देनी है। अगर आपको पता है कि आप कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वो मिस कर चुके हैं तो आपने कुछ लाइंस छोड़ देनी है। You will have room to fill in the gaps when you edit your notes. तो स्टूडेंट्स आपने वो लाइंस छोड़ देनी है। जब आप एडिटिंग करेंगे तो स्टूडेंट्स उस दौरान आप उन जो स्किप जो फ्यू लाइंस जो आपने छोड़ी होंगी स्टूडेंट्स आप उन्हें फिल कर लेंगे, आप उनमें जो स्किप इंफॉर्मेशन है वो राइट कर लेंगे। तो इस तरह आपकी वो लाइंस भी हो जाएंगी कंप्लीट और आपकी इन्फॉर्मेशन जो होगी वो कुछ भी मिस नहीं होगा। नेक्स्ट है आपके पास skip few lines before every heading. Student आपने हर हेडिंग से पहले कुछ लाइंस छोड़ देनी है। अगर तो आपको पता है ना आपने कोई इन्फॉर्मेशन मिस कर दिया वो तो आपने छोड़नी छोड़नी है, लेकिन उसके अलावा भी आप कुछ लाइंस हर हेडिंग से पहले छोड़ दें। क्यों, वो मैं आपको बताती हूँ। If your professor later mention something he or she forgot, you can fill it under the correct heading. अगर बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि हम जब लेक्चर दे रहे होते हैं तो उस दौरान कुछ पॉइंट्स किसी ना किसी टॉपिक से रिलेटेड या किसी हेडिंग से रिलेटेड रह जाते हैं, हम नेक्स्ट हेडिंग पे चल जाते हैं, लेकिन जब हम लेक्चर प्रोवाइड करें उसी दौरान हमें कहीं पे अगर याद आ जाए कि उस चीज़ से रिलेटेड हमने ये चीज़ नहीं बताई थी, तो हम जब उस चीज़ को बताएं तो आपके पास उस हेडिंग के नीचे इतनी जगह होनी चाहिए कि आप उस चीज़ को लिख लो जो मिसिंग है, जो आपका प्रोफेसर जो है वो भूल गया तो आप उसको लिख सकें। इसलिए आपने कुछ लाइंस स्किप कर देनी है। नेक्स्ट है हमारे पास find a note taking buddy. तो student find a note taking buddy. If you miss a class you will have your note taking buddy will take great notes and share them with you. Students अगर किसी प्रॉब्लम की वजह से किसी भी कुछ आपके साथ एक्सीडेंट या आप कुछ भी हो जाता है तो आप क्लास नहीं ले पाते, कोई हादसा हो जाता है या कुछ किसी वजह से आप क्लास मिस हो जाती है या लेक्चर मिस हो जाता है, तो स्टूडेंट्स आपका कोई ऐसा फ्रेंड तो होना चाहिए ना जो अच्छे नोट्स बनाता हो और वो आपके साथ शेयर भी करे। तो आपके पास कोई ना कोई ऐसा दोस्त होना चाहिए या कोई ऐसा फ्रेंड होना चाहिए जो आपके साथ अपने नोट्स को शेयर करे ताकि आपका लॉस ना हो, ताकि अगर आप नहीं भी हैं क्लास में तो आपको मटेरियल मिल जाए उस टॉपिक से रिलेटेड अपने फ्रेंड से, तो आप लॉस में ना जाए। स्टूडेंट्स नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है how to edit your notes. आप अपने नोट्स को कैसे एडिट कर सकते हैं।
There are three main steps for editing. हमारे पास जो एडिटिंग है उसके थ्री स्टेप्स हैं। फर्स्ट स्टेप है हमारे पास fill in gaps. Students, fill in gaps में go through your notes and fill the gap. You may need to add details, heading, sub headings in notes. तो स्टूडेंट्स, आपने अपने नोट्स में से गो थ्रू होना है, अपने नोट्स को अच्छे से देखना है और जो लाइंस आपने स्किप की हुई हैं ना कि आपने यहाँ पे मिसिंग इन्फॉर्मेशन लिखनी है या आपने यहाँ पे कोई हेडिंग के नीचे कोई इन्फॉर्मेशन अभी जो आपकी लिखने वाली रहती है, ये जैसे आपको प्रोफेसर कुछ भूल जाए तो उसे अंडर द करेक्ट हेडिंग आपने लिखना है। तो स्टूडेंट्स, आपने वो सारे गैप्स जो हैं वो आपने फिल कर लेने हैं, कोई भी गैप ना रह जाए। वो आपने बेशक आप अपने स्टूडेंट, सॉरी स्टूडेंट्स कह रही हूँ, स्टूडेंट्स आपने वो अपने बेशक अपने किसी फ्रेंड से लेके तो आप उन्हें फिल कर सकते हैं, अपने फ्रेंड के नोट्स से देख के फिल कर सकते हैं। बेटर है कि जब लेक्चर डिलीवर हो रहा हो आप उस वक्त फुल फोकस के साथ क्या नाम अपने नोट्स बनाएं। Check for accuracy. Check for accuracy में स्टूडेंट्स क्या आता है? Go through notes and look for errors. Many students make mistake recording dates, statistics etcetera. Students, आपने अपने नोट्स जब देखने हैं तो आपने उनमें एरर्स देखने हैं, मिस्टेक्स देखने हैं कि आपने कोई मिस्टेक तो नहीं की, आपने कोई जो है डेट वो लिखने में मिस्टेक तो नहीं की, आपने कोई अगर स्टैटिस्टिक वैल्यू जो होती हैं, जैसे कि कुछ वैल्यूज़ को हम परसेंटेज में कुछ लिख रहे होते हैं कि इतने परसेंट ये ऐसे है, या हम कोई डेट लिख रहे हैं तो आपने उनमें कोई मिस्टेक तो नहीं की। बहुत से स्टूडेंट्स नोट्स बनाते हुए इन चीज़ों में मिस्टेक कर जाते हैं, तो बाद में आपने उन्हीं नोट्स को प्रिपेयर करना होता है एग्जाम्स के लिए, तो वो आपकी मिस्टेक्स ही रहती हैं। तो स्टूडेंट्स, आपने जब नोट्स की एडिटिंग करनी है तो आपने उनको लाजमी आपने उन एरर्स को देखना है। स्टूडेंट्स, नेक्स्ट थर्ड स्टेप जो हमारे पास है वो है improve organisation. If you have information under the wrong headings, arrows drawn in your notes और details written in the margin. Students, अगर आपके पास कोई भी है इंफॉर्मेशन वो किसी रॉन्ग हेडिंग के नीचे आ जाते हैं, मतलब कि हेडिंग कोई और दे दिया है और उसकी डिटेल्स वो नहीं लिखी, वो किसी और हेडिंग के डिटेल उसमें लिख दिया, या इस तरह का कोई केस हो गया, तो स्टूडेंट्स आपने क्या करना है, आपने जो है वो एरो ड्रा करना है उस हेडिंग के साथ, और आपने मार्जिन जो लगा होता है ना आपकी नोटबुक पे, मार्जिन के मार्जिन वाली साइड पे आपने लिख लेना है। जो मार्जिन के साइड पे एम्प्टी स्पेस होती है ना, आपने वहाँ पे उससे रिलेटेड जो है डिटेल्स वो आपने लिख लेनी है। इस तरह आपके नोट्स एक्यूरेसी आ जाएगी। तो स्टूडेंट्स, ये तीन पॉइंट्स थे हमारे पास एडिटिंग में। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले आपने क्या देखा कि नोट टेकिंग क्या था। नोट टेकिंग स्पोकन मटेरियल जो है, जो मटेरियल बोला जा रहा है उससे नोट्स बनाना, उससे इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करना, मेन पॉइंट्स बनाना, वो नोट टेकिंग था। फिर नेक्स्ट स्टूडेंट्स हमने क्या देखा, हमने देखा how to improve your listening skills, कि हम अपनी लिसनिंग स्किल्स को किस किस तरीके से इम्प्रूव कर सकते हैं। फिर उसके बाद हमने मेथड्स डिस्कस किए नोट टेकिंग के।
और थर्ड पे फिर हमने टिप्स देखे कि हम कैसे अच्छे नोट्स बना सकते हैं, इफ़ेक्टिव नोट्स हम कैसे हासिल कर सकते हैं। और फिर लास्ट पे हमने एडिटिंग ऑफ नोट्स देखा कि हम अपने नोट्स की एडिटिंग कैसे कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, ये हमारा आज का लेक्चर था note taking technique. Please channel को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। और स्टूडेंट्स, नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए अल्लाह हाफिज़।